हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो देखिए, आज मैं जा रही हूँ बनाने चॉकलेट के अप्पे। तो देखिए, उसके लिए मैंने क्या कर लिया है और खाने में इतना टेस्टी लगता है कि पूछिए मत। तो देखिए, मैंने ये बिस्किट लिया है हाइड एंड सी, एक पैकेट बिस्किट है, चॉकलेट वाले बिस्किट है। तो इसको हम ना, इसको पीस के अच्छे से पाउडर बना लेंगे, बिस्किट का पाउडर। तो देखिए, हम मिक्सी में डाल के बिस्किट को पीस लेते हैं और इसका पाउडर तैयार कर लेते हैं। तो बिस्किट पीस गया मेरा, ये देखिए पाउडर बन गया। अब इसको हम निकाल लेते हैं बर्तन में। तो फ्रेंड, बहुत अच्छा बनता है, तो आप लोग भी पूरा वीडियो देखिएगा और बनाइएगा, बहुत टेस्टी लगता है, खासकर बच्चों के लिए। बच्चों को तो देख, आप जब तक बनाना ख़त्म नहीं होगा, बनाने में टाइम लगेगा, खाने में नहीं लगेगा, बिल्कुल तुरंत ख़त्म हो जाएगा। तो देखिए, पाउडर ले लिए ना, पाउडर बन गया बिस्किट का, और इसको हम दूध से घोल रहे हैं। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, बस ऐसा जैसे हम चिल्ले के लिए घोल घोलते हैं या केक का बैटर बनाते हैं, उसी प्रकार थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए इसको अच्छे से घोल लेंगे और चॉकलेट के अप्पे बनाएंगे। तो फ्रेंड, आप लोग पूरा वीडियो देखिएगा और अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर कमेंट करिएगा। अगर नए जुड़े हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो देखिए कितना अच्छा से इसका घोल बन रहा है। अब इसमें हम डाल लेते हैं एक पुड़िया इनो का। तो इनो डाल के भी अच्छे से घोल लेंगे ताकि एकदम से स्पंजी बने। तो देखिए, हम इनो डाल के भी घोल लेते हैं इसको। तो घोलते हुए देखिए कैसे ये ऊपर ऊपर आ गया, एकदम बिल्कुल बेटर हल्का हो गया। तब ये मेरा पेस्ट ये बन गया। अब इधर देखिए, ये अप्पे ले ली हूँ, उसमें हम थोड़ा थोड़ा घी लगा देते हैं ताकि चिपके ना। और ये मेरा गरम हो गया, अप्पे पैन गरम हो गया। तो देखिए, हम उसमें पूरा भर के नहीं डालेंगे फ्रेंड, आधा आधा डालेंगे पहले सब में। तो देखिए, एक एक करके हम सब में आधा आधा खोंचे में ये बैटर को डाल लेते हैं।
और इतना अच्छा लगता है ना फ्रेंड खाने में, अगर एक बार बना देंगे ना आप बच्चों को, बना के खिला देंगे तो बार बार इसी का फरमाइश करेगा बच्चे कि मम्मी प्लीज़ बनाओ बनाओ। और कुछ भी नहीं, एकदम फटाफट ही बन जाता है, कोई टाइम नहीं लगता है और ना ज़्यादा कुछ खर्चा है। बस बिस्किट और चॉकलेट का है, बाकी कुछ भी नहीं लगता है इसमें। <clears throat> तो देखिए आधा आधा मैंने सब में भर दिया इसमें। अब हम इसमें चॉकलेट कोई सा भी इसमें एक एक करके सब में चॉकलेट डाल देंगे बीच में। चॉकलेट डालने से तो इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। तो देखिए सब में हम चॉकलेट डाल लेते हैं। और चॉकलेट डालने के बाद ना इसके ऊपर से और थोड़ा थोड़ा बेटर डालेंगे, तभी अच्छा लगेगा खाने में। अब बस पाँच मिनट में बन के तैयार हो जाता है। तो देखिए सब में चॉकलेट डाल दिया, अब थोड़ा थोड़ा बेटर और सबके ऊपर डाल देते हैं। अब बहुत जल्दी बन जाता है फटाफट। और खाने में इतना अच्छा लगता है फ्रेंड कि क्या बताऊँ। जब आप बना के खाएँगे तभी इसका देखेंगे हाँ हाँ कितना अच्छा टेस्ट है। तो देखिए हम थोड़ा थोड़ा करके सब बेटर डाल दिए इसमें और इसको हम ढक देंगे ढक्कन से दो तीन मिनट के लिए। तो अच्छे से ये पक जाएगा। तो सब में बराबर बराबर कर दिए। अब थोड़ा थोड़ा ब्रश से और उसमें रिफाइंड या तेल डाल दिए ताकि इसको पलटने में अच्छा हो। और ढक्कन लगा दिए दो तीन मिनट के लिए। अब हम दो तीन मिनट बाद देखेंगे ढक्कन हटा के कैसा होता है। तो देखिए फ्रेंड दो तीन मिनट हो गया। अब हम इसको एक एक करके पलट रहे हैं। देखिए कितना अच्छा नीचे से पक गया, लग रहा जैसे कि गुलाब जामुन हो। ऐसे एक एक करके पलट दे रहे हैं सभी को। तो है ना फ्रेंड बनाने में बहुत आसान। तो आप लोग भी ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा बनाने का। आप बना के बच्चों को ज़रूर खिलाइएगा, बच्चे बहुत खुश हो जाएंगे। तो देखिए हम एक एक करके इसे पलट रहे हैं सबको। और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है, बहुत अच्छा।
और ये जो बीच में हमने चॉकलेट डाला है ना, सब चॉकलेट गरम से पिघल जाएगा तो फिर अच्छा सा इसमें बीच में देखने में बहुत अच्छा लगेगा। तो देखिए फ्रेंड, सभी को हमने पलट दिए। फिर हम इसको ढक देते हैं एक दो मिनट के लिए, ताकि अंदर से जो पलटे वो भी अच्छे से हो जाए। तो फिर हम ढक्कन हटा के देखिए, देख रहे हैं। तो अभी नहीं हुआ है तो फिर मैं और ढक देती हूँ ढक्कन को। और इसको देखिए पलट के देख रहे हैं तो अब दोनों तरफ़ अच्छे से पक गया है। सबको फिर से ऐसे अलट पलट के चारों तरफ़ से अच्छे से सेक दिए इसमें। ना ज़्यादा इसमें तेल लगा, ना घी लगा। और देखिए बन के तैयार हो गया, चिपका भी नहीं बिल्कुल भी। और हम सब हम निकाल लेते एक करके। अब फ्रेंड मैं इसको, उसको तोड़ के भी दिखाएँगे कि अंदर से कैसा निकलता है। तो ये फ्रेंड इसी वाला अप्पे पैन में ही ये बनेगा। ऐसे आप सोचेंगे पैन में बनाए तो अच्छा नहीं बनेगा, इसी पैन में अच्छा से बनता है। तो आप लोग बनाए तो इसी वाला पैन में बनाए तो देखिए कितना अच्छा अप्पे गए, चॉकलेट अप्पे बन के तैयार हो गया है। मैं देखिए तोड़ के खा के भी दिखा रही हूँ। देखिए अंदर से कितना अच्छा लग रहा है, एकदम चॉकलेटी। खा के देखिए, खा के दिखा रही हूँ, बहुत ही अच्छा टेस्टी बना है। तो फिर हम इसी तरह रेसिपी लेके मिलते रहेंगे फ्रेंड अगले वीडियो में। जब तक के लिए बाय।